नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 8 अक्टूबर शुक्रवार दोपहर सवा बारह बजे राजस्थान की बारह बड़ी खबरें। राजस्थान हाईकोर्ट के आदेश के बाद गहलोत सरकार बैकफुट पर आ गई है। नगरीय विकास विभाग ने प्रशासन शहरों के संग अभियान में जो फैसिलिटी एरिया की जमीन पर भी पट्टे देने के आदेश दिए थे, उसे वापस ले लिया है। राजस्थान हाईकोर्ट में ये याचिका पर सुनवाई के बाद राजस्थान हाईकोर्ट ने सरकार को ये आदेश दिए हैं। राज्य सरकार ने पिछले दिनों प्रशासन शहरों के संग अभियान के तहत एक आदेश जारी किया था। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल में नरमी आने के बावजूद शुक्रवार को लगातार चौथे दिन घरेलू स्तर पर पेट्रोल इकतीस पैसे प्रति लीटर और डीजल अड़तीस पैसे प्रति लीटर महंगा हो गया। जयपुर में अब पेट्रोल एक सौ दस रुपये साठ पैसे प्रति लीटर के पार और डीजल भी सर्वकालिक उच्चतम स्तर एक सौ एक रुपये छप्पन पैसे प्रति लीटर पर पहुंच गया है। देश के अधिकांश शहरों में डीजल भी शतक के करीब है। लगातार चार दिनों की तेजी के बाद सोमवार को इन दोनों की कीमतों में कोई बदलाव नहीं किया गया था, लेकिन मंगलवार से इन दोनों में वृद्धि की जा रही है। लखीमपुर खीरी हिंसा के बाद कांग्रेस यूपी में फ्रंट फुट पर खेल रही है। प्रियंका गांधी हिंसा के सात आठ घंटे के भीतर दिल्ली से लखनऊ पहुंच गई। वहीं राहुल गांधी बुधवार को लखीमपुर खीरी पहुंचने से पहले दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर भाजपा पर हमलावर हुए। इस बीच पार्टी के भीतर अंदरूनी कलह भी सतह पर आ गई। दिल्ली में राहुल के साथ तीन चेहरे नजर आए। ये थे पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और राजस्थान के कांग्रेस नेता सचिन पायलट। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के उनके साथ न होने को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं। राजस्थान में वैक्सीनेशन का आज से बड़ा अभियान शुरू हो गया है। तीन दिन तक चलने वाले इस अभियान में सैंतीस लाख लोगों को वैक्सीन की डोज लगाई जाएगी। इसके लिए चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग ने राज्य में वैक्सीनेशन सेंटर्स को बढ़ाने के निर्देश दे दिए हैं। सेंटर्स की संख्या वर्तमान में करीब चार हजार है, जिसे दोगुना बढ़ाकर आठ हजार के करीब करने की तैयारी है। ये अभियान रविवार दस अक्टूबर तक चलेगा। राजस्थान में सरकार का बिजली उत्पादन से लेकर खरीद और वितरण मैनेजमेंट पूरी तरह से फेल होता दिख रहा है। बिजली उत्पादन में काम आने वाले कोयले की खरीदी समय पर नहीं हो पाई, इससे कोयले की कमी आ गई है। ऐसे में प्रदेश के कई जिलों में घोषित और अघोषित बिजली कटौती शुरू हो गई है। राज्य सरकार ने खुद भी माना है कि प्रदेश में बिजली संकट बढ़ा हुआ है। हालात ये हैं कि राजधानी में ही शुक्रवार को करीब दो सौ कॉलोनी और बस्तियों में चार से सात घंटे तक ब्लैकआउट घोषित कर दिया गया। राज्य सरकार ने नवरात्र से पहले ही लोगों को तोहफा दिया है। प्रशासन शहरों के संग अभियान का लाभ भी अब आम लोगों को मिल सकेगा। सरकार के वित्त विभाग ने 25 लाख रुपए तक के प्लॉट व आवास के हस्तांतरण संबंधी दस्तावेज पर पंजीयन शुल्क को 6% से घटाकर 4% कर दिया है। ये छूट इकतीस दिसंबर तक रहेगी। बहुमंजिला इमारतों में 50 लाख रुपए तक कीमत के फ्लैट्स पर स्टाम्प ड्यूटी में पहले से ही दो प्रतिशत की छूट आगे बढ़ा दी।
प्रदेश में समर्थन मूल्य पर मूंग, उड़द, सोयाबीन और मूंगफली की खरीद के लिए ऑनलाइन पंजीकरण 20 अक्टूबर से शुरू किया जा रहा है। छह सौ अड़सठ से अधिक खरीद केंद्रों पर मूंग, उड़द और सोयाबीन की 1 नवंबर से तथा 18 नवंबर से मूंगफली की खरीद की जाएगी। वहीं बाड़मेर में आठ केंद्रों पर समर्थन मूल्य पर खरीद होगी। सरकार ने मूंग के लिए तीन सौ सत्तावन, उड़द के लिए एक सौ अड़सठ, मूंगफली के लिए दो सौ सत्तावन और सोयाबीन के लिए छियासी खरीद केंद्र चिन्हित किए हैं। सीजन में फसल कटाई कर कमाई के लिए नगर तहसील के भुआपुर के इशाक खान ने पंजाब के बरनाला स्थित एग्रोटिन्स इंडिया से साढ़े पाँच लाख रुपए में नई मशीन खरीदी। इसके लिए उसने पुरानी मशीन और ट्रैक्टर तक बेचा, लेकिन नई मशीन सीजन टाइम में धोखा दे गई। वारंटी अवधि होने के कारण शिकायत भी की, लेकिन कंपनी ने उसकी शिकायत पर कोई ध्यान नहीं दिया। इस पर इशाक खान ने जिला उपभोक्ता आयोग का दरवाजा खटखटाया। अब आयोग ने इशाक खान के हक में फैसला देते हुए पंजाब की कंपनी का सेवा दोष माना है। प्रदेश में निर्यात प्रोत्साहन के लिए शुरू हुए राज्य सरकार के मिशन निर्यातक बनो में अब तक जयपुर में सर्वाधिक 1155 इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड जारी हुए हैं। इधर सबसे कम निर्यातक बनाने वालों में बारह जिला है, जहां बीते दो माह में एक भी निर्यातक ने रुचि नहीं दिखाई है। सरकार ने उनतीस जुलाई को ये मिशन शुरू किया, जिसमें उद्योग विभाग ने बाईस हजार नए निर्यातक बनाने का लक्ष्य हाथ में लिया है। सरकार ने उपलब्ध संसाधनों का कारगर उपयोग करते हुए विद्युत उत्पादन और बेहतर आपूर्ति व्यवस्था बनाए रखने के निर्देश दिए हैं। वहीं अधिकारियों को कोयला उपलब्ध कराने वाली संस्थाओं, कोल इंडिया आदि से समन्वय बनाते हुए कोयले की आपूर्ति बढ़ाने को कहा है। सरकार ने वर्तमान परिस्थितियों में बिजली बचत के लिए आह्वान किया है। वर्तमान संकट राजस्थान में ही नहीं अपितु कोयले की आपूर्ति में बाधा के कारण देश के अधिकांश प्रदेशों के सामने आया हुआ है। जयपुर शहर में जयपुर बीसलपुर पेयजल प्रोजेक्ट के तहत निर्माणाधीन प्रोजेक्ट को समय पर पूरा करने को लेकर जलदाय विभाग के एसीएस सुधांश पंत के तल्ख तेवरों से जयपुर शहर में तैनात जलदाय विभाग के इंजीनियर सहम गए हैं। गुरुवार को अतिरिक्त मुख्य अभियंता मनीष बेनीवाल, प्रोजेक्ट इंजीनियर शुभांशु दीक्षित, अंजू हर्ष समेत 10 इंजीनियर्स की टीम कछुआ चाल से चल रहे पाँच करोड़ रुपए के पृथ्वीराज नगर पेयजल प्रोजेक्ट को देखने पहुंची। सीकर में स्वास्थ्य विभाग त्योहारी सीजन पर शुद्ध के लिए युद्ध अभियान शुरू करने जा रहा है। अभियान 14 अक्टूबर से शुरू होगा, जो 4 नवंबर तक चलेगा। स्वास्थ्य विभाग खाद्य पदार्थों तथा मिठाइयों के नियमित सैंपल लेगा। अभियान में रसद, डेयरी और पुलिस का सहयोग लेकर मिलावटियों पर कार्यवाही की जाएगी। जन स्वास्थ्य निदेशक ने इस संबंध में आदेश जारी किए हैं। अभियान के तहत दूध व दूध से बने उत्पाद जैसे कि पनीर, बटर, घी, मावा और मिठाइयों के सैंपल लेकर जाँच करने के लिए लैब में भेजा जाएगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।